वहीं लखनों से बड़ी जानकारी सामने आ रही है जहाँ पर मॉल में भीशन आग लगई है आग लगने से मॉल में भगदर मच गई है बड़ी जानकारी इस वक्की लखनों से आपको दे रहे है जहाँ पर मॉल में भीशन आग लगी है और आग लगने की वजह से मॉल में भ अग्दर मश्ती हुई नजर आई है ये तस्वीरे लखनों से हम आपको दिखा रहे है जहाँ पर मॉल में आग लगी है इस कबर पर जादा जानकारी के साथ हमारे समवादाता जैकृष्णा हमारे साथ सीधे जुड़ गए है जादा जानकारी है इस पर आपको देंगे में चट के ऊपर आग लगी है जो कि जनरेटर वगएरा वहां पर रखे हुए साथ देखे जा रहे हैं और ऐसी सूशना फायरवेभाग की टीम को दी गई ती जिसके बाद फायरवेभाग की टीम मौके पर पहुंची और जास परताल की जा रही है हालांकि फेनिक्स अप्र बड़ी जानकारी इस वक्की लखनों से आपको दे रहे हैं जहां पर मौल में भीशना आग लगी है और आग लगने की वजह से मौल में भगदर मच गई है यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं एक्सक्लियूसिफ तस्वीरे सबसे पहले न्यू स्टेट पर आप देख रहे हैं लखनों का मौल है जिसमें भीशना आग लगी है और मौल में आग लगने की वजह से वहाँ पर भगदर मच गई है जो लोग उस मौल में मौजूद थे उनके दर्मियान भगदर मचती हुई नजर आई है यह तस्वीरे लखनों से हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर मौल में आग लगी है इसकवर पर जादा जानकारी के साथ हमारी संवादाता जैकृष्णा हमारे साथ सीधे जुड़ गए है जादा जानकारी है इस पर आपको देंगे जैकृष्णा कब लगी आग क्या इसके पीछे की वजह आए और अभी क्या इस्ति फैरवेभाग की टीम को दी गई थी जिसके बाद फैरवेभाग की टीम मौके पर पहुची और जाज परताल की जा रही है फैरवेभाग की पर फैरवेभाग की टीम मौके पर फैरवेभाग की सुचना दी गई और आप नजर पर लगातार अपडेट्स हम लेते रहेंगे यह तस्वीरे दिखा रहे हैं लकनों में जहां मौल में आग लग गई है